नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही शानदार स्टॉक। अभी दोस्तों अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, इस स्टॉक को बाय करके चलते हैं, तो आप दोस्तों काफ़ी अच्छे रिटर्न इस कंपनी से कमा सकते हैं। अगर बात करेंगे कंपनी की तो दोस्तों कंपनी स्टॉक मार्केट में उन्नीस सौ पचानवे से है, यानी कि उन्नीस सौ पचानवे से ये कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्ट है। और पहले इस कंपनी के स्टॉक प्राइस की बात करेंगे तो अट्ठारह बीस रुपए का स्टॉक हुआ करता था। वहीं बीच में दोस्तों कुछ समय ऐसा भी आया जब इस कंपनी का स्टॉक प्राइस आपसे को चार से पाँच रुपए के आसपास ही देखने को मिला। ओवरऑल अगर मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो आप देख सकते हो एक सौ छब्बीस परसेंट के रिटर्न है। वहीं एक सौ छब्बीस परसेंट के रिटर्न इसलिए हैं क्योंकि बीच में दोस्तों कंपनी का परफॉर्मेंस उतना शानदार नहीं था। कंपनी चाहकर भी अपनी सेल नहीं बढ़ा पा रही थी और कंपनी की जब सेल नहीं हो पा रही थी तो कंपनी को प्रॉफिट भी कम हो रहे थे और कंपनी को प्रॉफिट कम होने की वजह से दोस्तों स्टॉक मार्केट में इस स्टॉक की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुकी थी। अभी इस कंपनी के जो है प्रॉफिट बढ़ चुके हैं, सेल बढ़ चुकी है, तो जिसके बाद इस कंपनी में स्टॉक प्राइस की जो वैल्यू है, स्टॉक वैल्यू बढ़ चुकी है। और अभी आप देखेंगे तीन चार रुपए का जो स्टॉक है वो लगभग चौहत्तर रुपये साठ पैसे पर आ चुका है। कंटिन्यू स्टॉक आपको बहुत ही शानदार रिटर्न बनाकर दे रहा है। वहीं बात करेंगे दोस्तों इस कंपनी में पाँच साल के रिटर्न की, तो आप देख सकते हो पाँच साल के रिटर्न बहुत ही शानदार पाँच सौ पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा के देखने को मिल जाएंगे। यानी कि पाँच साल पहले स्टॉक की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ चार रुपये तेरह पैसे के आसपास हुआ करती थी, जो कि चौहत्तर रुपये साठ पैसे पर पहुंच चुकी है। अगर वहीं हम बात करते हैं स्टॉक की एक साल के परफॉर्मेंस की, तो एक साल के अंदर भी पाँच सौ बयालीस परसेंट के बहुत ही शानदार रिटर्न ये कंपनी बनाकर दे चुकी है। अब दोस्तों अगर एक साल से कम का परफॉर्मेंस देखते हैं, छः महीने का, तो सिक्स मंथ के अंदर इस कंपनी ने एक सौ पिचासी परसेंट के रिटर्न बनाकर दिए हैं, यानी कि एक सौ पिचासी परसेंट के रिटर्न सिर्फ और सिर्फ सिक्स मंथ के अंदर। तो इसीलिए इस कंपनी को मैं लेकर आया हूं, क्योंकि ये जो स्टॉक अभी जहां पर देखने को मिल रहा है आने वाले समय में यहां पर देखने को नहीं मिलने वाला है। जिस तरीके से आप देख सकते हो इसके डेटा में चार्ट को, चार्ट बहुत ही शानदार तरीके से ऊपर जंप कर रहा है। इसका मतलब है कि ये जो स्टॉक है हो सकता है दो ढाई सौ रुपये के आसपास पहुंच जाए। वहीं अगर हम बात करेंगे पिछले एक महीने की, तो वन मंथ के अंदर स्टॉक प्राइस में आपको इक्यानवे परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न देखने को मिले हैं। पाँच दिन की बात करेंगे तो नौ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको देखने को मिली और एक दिन की बात करेंगे दोस्तों तो आज भी आपको स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली। अब बात करेंगे दोस्तों इतने शानदार रिटर्न देने वाली कंपनी फंडामेंटली कैसी है, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। केमिकल सेक्टर की कंपनी है दोस्तों, ये कंपनी भी केमिकल बनाती है। सारे चीज़ें हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। चौहत्तर रुपये साठ पैसे का स्टॉक है। तो सबसे पहले हम इस कंपनी इस कंपनी के फंडामेंटल चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर बात करते हैं कंपनी की मार्केट कैप की, तो नौ सौ चार करोड़ है, यानी कि एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि पाँच सौ करोड़ से ऊपर की मार्केट कैप वाली कंपनी है। वहीं बात करेंगे स्टॉक प्राइस की, तो चौहत्तर रुपये बीस पैसे देखने को मिल जाएगा। पी रेशो दोस्तों फिलहाल यहाँ पर दिया हुआ नहीं है और बुक वैल्यू यहाँ पर माइनस में चल रही है। वहीं बात करेंगे डेट की, तो छः करोड़ तीस लाख रुपए का कर्ज कंपनी के ऊपर है। और ईपीएस की बात करेंगे तो फिलहाल आपको एक साल की यहाँ पर माइनस में देखने को मिलेगा। सेल की बात करेंगे तो 175 करोड़ रुपए की सेल कंपनी ने पिछले 12 महीने में की है, यानी कि पूरे एक साल का परफॉर्मेंस है। वहीं प्रॉफिट, अगर प्रॉफिट की बात करेंगे पिछले एक साल की तो 34 करोड़ रुपए का लॉस देखने को मिला। अगर यहाँ पर हम बात करते हैं अर्निंग पर शेयर की जो कि माइनस में है और प्रॉफिट भी यहाँ पर माइनस में देखने को मिल रहा है, तो आप ये बिल्कुल भी ना देख कर चलें कि ये माइनस में है इसलिए हम इस कंपनी को आगे स्टडी नहीं करेंगे, क्योंकि ये पूरे एक साल का डेटा बताया गया है और मैंने अभी आपको बताया है कि कंपनी की जो सेल है पिछले कुछ समय से बढ़ी है, यानी कि तीन चार क्वार्टर से बढ़ी है। तो अभी के परफॉर्मेंस के आधार पर ही इस कंपनी का जो स्टॉक वैल्यू है वो ऊपर जा रही है। तो हम इसकी पूरी एनालिसिस करने के बाद ही इस कंपनी के बारे में ये पता लगाएंगे कि कंपनी अच्छी है या बुरी है। नीचे आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो छियानवे परसेंट देखने को मिली और सेल्स ग्रोथ 290 परसेंट देखने को मिली। इसीलिए मैंने कहा था कि एक साल के परफॉर्मेंस को ध्यान में ना रखें, सेल्स ग्रोथ 290 परसेंट बढ़ी है, इसीलिए प्रॉफिट ग्रोथ भी छियानवे परसेंट बढ़ी है। इसीलिए दोस्तों रिजर्व्स की बात करेंगे तो माइनस में देखने को मिलेगा और कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उनका कोई भी स्टॉक जो है यहाँ पर गिरवी नहीं है, ये सबसे अच्छी बात है। और एवरेज वॉल्यूम की बात करेंगे तो नवासी हजार छह सौ अस्सी वॉल्यूम पर मंथ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, यानी कि जो वॉल्यूम्स है वो भी यहाँ पर इंक्रीज हुई है, यानी कि आप यहाँ पर या 10-20 क्वांटिटी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और आप उसके बाद इनको बेच भी सकते हैं, यानी कि नब्बे हज़ार के आसपास की यहाँ पर आपको वॉल्यूम देखने को मिलने वाली है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बताया, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कंपनी की सेल अब से पहले सिर्फ और सिर्फ 14 करोड़, 15 करोड़, 17 करोड़, 28 करोड़ के आसपास देखने को मिलती थी। वहीं दिसंबर 2021 के बाद इस कंपनी में जंप आई और कंपनी की सेल्स बढ़ी। अगर अभी आप सेल्स की बात करेंगे तो दिसंबर 21 में 50 करोड़, मार्च 22 में 80 करोड़ और जून 2022 में 111 करोड़ की सेल देखने को मिली। यानी कि ये जो सेल जैसे ही कंपनी की बढ़ी उसके बाद दोस्तों स्वाभाविक है कि एक्सपेंस भी बढ़ेंगे और इसके साथ साथ आपको देखने को मिलेंगे प्रॉफिट भी। अगर प्रॉफिट की बात करेंगे नेट प्रॉफिट की, तो कंपनी को इससे पहले लॉस देखने को मिलता था, कभी 10 करोड़, कभी 25 करोड़, कभी 17 करोड़, कभी 18 करोड़, कभी 13 करोड़। पर अभी आप देखेंगे पिछले दो क्वार्टर से तो 15 करोड़ का फायदा हुआ और उससे अभी की लेटेस्ट की बात करेंगे तो 14 करोड़ का कंपनी को यहां पर नेट प्रॉफिट हुआ, यानी कि कंपनी ने कंटिन्यू लगभग उनतीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट यहां पर अर्न किया है छह महीने के अंदर। इसीलिए स्टॉक प्राइस अब आपको ऊपर देखने को मिलेगा और अर्निंग पर शेयर जहां पर माइनस में चल रहा था वहीं 1.19% का यहां पर आपको अर्निंग पर शेयर देखने को मिल जाएगा। अगर यहां पर हम कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे तो अभी आप देख सकते हो 12 महीने के अंदर नौ दो सौ नब्बे परसेंट बढ़ी है और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करेंगे तो छियानवे परसेंट बढ़ी है और स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करेंगे तो पाँच सौ उनतालीस परसेंट बढ़ी है। तो इन तथ्यों को आपको सामने रखकर ही इस कंपनी को स्टडी करना है। अगर कंपनी के पास कैश की बात करते हैं तो आप देख सकते हो इससे पहले कंपनी के पास एक रुपए का भी कैश नहीं हुआ करता था और अगर अभी की बात करेंगे पिछले तीन क्वार्टर में तो कंपनी के पास कैश भी है और मार्च 2022 में एक करोड़ रुपए का कैश है, यानी कंपनी के पास एक करोड़ रुपए का कैश भी देखने को मिल जाएगा। वहीं दोस्तों एक और बात, जबकि कंपनी के जो डेटर्स थे उनकी पेमेंट कंपनी पहले लगभग निन्यानवे से छिहत्तर दिन के आसपास करती थी। अब कंपनी के पास कैश है तो इसीलिए 19 दिन के अंदर ही कंपनी अपने जो डेटर्स हैं उनका पेमेंट कर देती है, यानी कि जो देनदार हैं यहाँ पर उनकी टेंशन नहीं है, जो कि पहले तीन तीन साढ़े तीन तीन महीने में पेमेंट होती थी, वहीं एक महीने से अंदर ही उन जो है वेंडर हैं उनकी पेमेंट यहाँ पर कर दी जाती है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो आप देख सकते हो कंपनी के जो प्रमोटर्स है उनके पास 75% की होल्डिंग है। वहीं अगर एफ की बात करेंगे तो एफ की होल्डिंग भी बड़ी है और 17.93 लगभग 18% की होल्डिंग, और पब्लिक की बात करेंगे तो 7% की होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। कंपनी के नाम की बात करेंगे tuticorin alkali chemical फर्टिलाइजर्स, तो कंपनी का नाम है दोस्तों। इस कंपनी के स्टॉक को आप स्टडी करके चलें। चौहत्तर रुपए की वैल्यू अभी आपको देखने को मिलेगी, बहुत ही शानदार है और अगर आने वाले समय में ये आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न बनाकर दे भी सकती है।